सबी पर्मीशर के सदस्य जो आज स्वय की राज की कामरा करते हैं आप सबसे मिलकर आच्छा लगा आज मैं आपका होस्ट रहूंगा और मैं शिंचन जी इशू की कलेसिया बर्थलों में गोद्र से हूँ सबी राज के भेदों के दिश्टांतों के सही अर्थों पर गवाही जितने भी लोग इस शिंचन जी ऑनलाइन सेमिनार में जोड़ते हैं आप सभी काम स्वागत करते हैं इस सेमिनार के द्वारा हम स्वार की राज के जो भेद हैं वो हम बतलाने पाते हैं और इस वचन के मादियम से पूरी दुनिया से पास्टर्स और विश्वासी कृतक गिता और आभारी जो संदेश हैं वे हमें भीजते हैं तो आप सभी के सहीयों के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और हम आशा करते हैं कि आज के समय में भी हम इस स्वार की राज्य के बारे में और गहराई से जानने पाएंगे तो चलिए वचन में जाने से बहले प्रातना करते हैं हे परमेशया पिता जिसके हमाभारी हैं इस मोल्यवान समय पर जैसे तुँ हमारी अगवाई करता है तो इसके लिए हम आपका धनावाद करते हैं तेरे वचन के अंदर जीवन हैं और जोती है और हम विश्वास करते हैं कि रचना करने की शक्ती है और इस वचन के माध्यम से हम हमारी जो अंदरूनी अस्तित्व हैं वे जीवित होने पाएं और हम ऐसे व्यक्ति बनने पाएं ऐसे लोग बनने पाएं जिससे तू खुश हो आज हम इस धर्मिक्ता को महसूस करने पाएं और सच्ची विशासी बनने पाएं इस समय हम एक अच्छे दिल के साथ तेरे इस वचन को ब्रहन करें और हम वो फलदायक तेरे सच्चे संतान बन सकें जैसे कि इस समय पूरी दुनिया तेरे वच्छन को सुनती है तो हम इस समय एक होने पाए और परमेशर हम इस सभी समय के मादम से तेरा धरनिवात करते हैं क्योंकि तो हमारे अगवाई करता है और यह सारी विंते हम ईशुमसी के नाम से मागते हैं आमिन स्वर्के भेदों के दिश्टांतों के सही अर्थों पर गवाही पिछली बार जैसे हमने पढ़ा था तो आज हम उसे जारी रखेंगे और आज हम पार्ट उन्निस पढ़ेंगे जो कि है दिश्टांत रुपी दुल्हा, दुल्हन, विद्वा और अनात है उसके बारे में जानेंगे तो चलिए आज इंस्ट्रक्टर को बुराते हैं सभी को अभिवादन सभी पास्टर्स, थियालोजी स्टूडेंस और पुरी दुनिया में जो मर्डली के सिदस्द से हैं आप सभी से मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा मैं एक सेंटर इंस्ट्रक्टर हूँ और मेरी नाम खीम दॉंग्योन है और मैंने बारतलों में गोत्र के जो प्रधान है उनसे ये वचन सिखा और हमारे गोत्र के प्रधान हमारे अध्याक्ष बीवानही से ये वचन सिखे इस समय जितने भी पास्टर्स अपने कार्य में लगे हुए हैं अपने से विकाई में लगे हैं आप से मिलकर बहुत बहुत अच्छा लगा आप सभी का स्वाकत हैं तो आज हम अपने उस पार्ट को जारी रखेंगे आज हम पढ़ेंगे बाइबल में हम देख सकते हैं कि भौतिक दुल्हा दुल्हन विध्वा और अनाथ है लेकिन उन भौतिक चीजों की विशेष्टाओं की उपमा में आत्मिक दुल्हा दुल्हन विध्वा और अनाथ भी है तो उन बहुतिक विशेष्टाओं की उपमा में हम आज स्वर के राजे के जो भेध है उसके बारे में जानने पाएं हम सभी पास्टर्स जानते होंगे कि हम एशू का एशू का इंतजार करते हैं एशू का एक दुल्हे की तरह इंतजार करते हैं तो लेकिन आज बाइबल से हम जानने पाएं कि ये सारी कारे कैसे होते हैं और इशू का जो दुल्हन है वो कौन है वो भी आज हम जानने पाएं और इशू जिस विवाभोज में हमें बुलाते हैं वो कहा हैं हम उसमें कैसे भाग ले सकते हैं और उस विवाभोज में भाग ल यानिकी आत्मा दुल्हन यानिकी शरीर और दिश्टांद रुपी विधवा एक ऐसा पादरी है जो विश्वासघात करता है और चौथा दिश्टांद रुपी अनात ऐसे मंडली के स्थर से हैं जो उन विश्वासघाती पादरियों के अंदर है तो चलिए पढ़ते हैं इन स सभी के अर्थ ऐसे कैसे निकले सबसे पहले हम दुल्हा और दुल्हन के बारे में पढ़ेंगे चलिए आज हम उस संदर्ब में चलते हैं होशे 2 उसका 19 से 20 मैं सदा के लिए तुझे आपनी स्तरी करनी की प्रतिक्या करूंगा और ये प्रतिक्या धर्मिता और न्याय और कर करना और दया के साथ करूंगा ये सच्चाए के साथ की जाएगी और तो यहुआ को जान लेगी तो होशे 2 उसके 19 से 20 में हमने देखा परमेशर कहते हैं कि मैं तुझे अपनी स्तरी करने की प्रतिक्या करूंगा तो यानि की परमेशर एक दुल्णा है और परमेशर कह रहे हैं कि मैं तुझे है ना किसी को वो ब्याहने की उसे एक करने की क्या है वो परमेशर पतिक्या कर रहे हैं तो यह क्या है यह आत्मिक विवा है आध्यात्मिक विवा है तो इस आध्यात्मिक दूल्हा और दूल्हन और विवा के बारे में चली जानते हैं बाइबल में आध्यात में दुल्हा और दुल्हन उन भौतिक दुल्हा दुल्हन की उशिष्टाओं की उप्मा है तो हम देख सकते हैं कि दुल्हा दुल्हन के साथ विवा करता है और वे एक घर में रहते हैं और दुल्हा जो है दुल्हन को बीच देता है और दुल्हन जो है उस बीच को अपना कर एक बच्चा देती है और उस बच्चे का पालल पोजन किया जाता है तो हम देख सकते हैं कि दिश्टांत रुपी दुल्हा जो है वो दिश्टांत रुपी बीच देता है और दिश्टांत रुपी बीच क्या है वचन तो दिश्टांद रुपी बीच क्या है वचन तो दिश्टांद रुपी दूला क्या देता है वो वचन देता है और वचन कौन देता है आत्मा देता है इसलिए दूला क्या है आत्मा और जो अस्तिव उस बीच को अपनाता है वो कौन है वो एक व्यक्ति होता है एक शरीर जैसे कि गलातियों 4 के 19 में आपने देखा कि पॉलुस अपने आपको एक स्त्री के रूप में बतलाते है यानि कि एक स्त्री एक व्यक्ति है जो उस बीच को अपनाता है उस वचन को अपनाता है और उस वचन के माध्यम से वो मर् और उनका पालन पोशन करता है तो भौतिक दूलहा और दूलहन के विशेश्टाओं को जान कर हम आध्यात्मिक दूलहा और दूलहन के बारे में और विस्तार से जानने पाएं हमने देखा कि होशे 2.19.20 में एक भविश्वानी लिखे गई थी परमेशर ने कहा कि मैं तुझे अपनी स्त्री बनाने की प्रतिग्या करूंगा परमेशर ने होशे से ये कहा तो क्योंकि परमेशर विवा करने वाले हैं तो वे क्या होंगे वे दूलहा होंगे और यर्मया उसके आप 31 के 32 में देख सकते हैं कि परमेशर ने कहा कि मैं यदपी उनका पती था तो परमेशर क्या है एक कदूला एक पती के रूप में है ना और परमेशर होशे से विवा करने की बात कर रहे हैं लेकिन आपको क्या लगता है कि परमेशर सच में होशे से विवा करेंगे आप होशे 12 के 10 में देखो परमेशर क्या कहते हैं परमेशर भविश्य दक्ताओं के द्वारा दिश्टांत कहते हैं दर्शन देते हैं यानि कि इस भविश्य दक्ता को भी एक दिश्टांत के रूप में इस्तिमाल किया गया तो परमेशर जब होशे से विवा करेंगे वो एक भविश्यवानी है एक दिश्टान्थ है और इस भविश्यवानी के पूरा होते समय परमेशर एक किसी व्यक्ति से विवा करते हैं जिसके साथ परमेशर एक होने पाते है पहले आग्मन में ये कैसे पूरा हुआ पहले आग्मन में आप देख सकते हैं मती तीन के सोला में परमेशर की जो पवितर आत्मा थी वो इशु मसी के अंदर आई तो परमेशर की जो आत्मा है वो दूला है और इशु जिससे परमेशर ने चुना वो क्या है उनके साथ वो आत्मा एक होती है और वे क्या है जो आत्मा और शरीर वो एक होते हैं और ये क्या है ये आध्यात्मिक विवा है और वे एक घर में रहते हैं आप यहुना 10 के 30 में देख सकते हैं इशुमसी ने क्या कहा इशुमसी ने कहा कि मैं और पिता एक हैं क्यो इशू का जो शरीर था वो परमेशर के लिए एक घर बन गया तो ये वो आध्यात्मिक विवा है आत्मा और शरीर का और उसके मादम से वे एक हो गया और जैसे कि विवा होता है तो दुल्हा दुल्हन को बीज देता है उसी प्रकार परमेशर ने भी जो बीज है वचन है वो यहुना 17 के 8 में देखो तो इशुमसी ने क्या कहा क्योंकि जो पादे तू ने मुझे दी हैं मैंने भी उनको पहुचा दिया और ये वचन जो परमेशर ने इशु को दिया ये पुरानी नियम का प्रकट वचन था तो परमेशर हैं वो जो बीच देते हैं इसलिए कौन है वे कौन थे वे आप मान सकते हैं कि कैसे वे बच्चे हैं न वे संतान हैं तो आप देख सकते हैं कि परमेशर दूलहा हैं और इशुमसी दूलहन थे और उनके माद्यम से वो जो शिश्य थे चेले थे वे उत्पन हुए और हम देख सकते हैं कि पहले आगवन में जो इसराइली ये शाया 19 में आप दिखसकते हैं परमेशर का लोग इंतजार करें थे और परमेशर ने कहा कि वे शीगर उड़ने वाले बादल पर सवार होकर आएंगे लेकिन इस परमेशर से मिलने के लिए लोगों को क्या करने के ज़रति इस परमेशर को पाने के लिए परमेशर से मिलने के लिए लोगों को उस शरीर को उस व्यक्ति को ढूनने के जरती जिसके साथ परमेशर एक होए थे तो परमेशर की जो दुलहन है आपको क्या लगता है कि किस प्रकार का व्यक्ति होगा क्या बहुत सुन्दर होगा, बहुत बड़े सिधानत का होगा, या फिर एक बहुत बड़े विश्व विद्याले से बाहर आया होगा, आपको क्या लगता है, इश्यू में ऐसा कुछ भी नहीं था है, आप ये शाया तिरपन में देखो, इश्यू में कुछ सुन्दरता भी न सकते हैं आज हम पुराने नियम को एक स्टैंडर्ड एक माबदन लेकर इसका अध्यन करते हैं यहूदियों ने उन भविश्य वक्ताओं और भविश्यवार्णी पर कोई रूची नहीं रखी इसलिए उन्होंने इशुमस्य के वचन को नहीं अपनाया और इशुमस्य को ठु परमेशर की युक्ति क्या है और परमेशर का वादा क्या है तो चलिए आज हम इस आध्यात्मिक विवा के बारे में जाने की कोशिश करें परमेशर की आत्मा और वो जो शरीर है वो जो एक हो जाते हैं और एक घर में रहे कर एक घर में रहे कर उस आत्मा के जो बच्चे है उसको जनते हैं तो ये क्या है? ये आध्यात्मिक विवा है तो पहले आगमन में हमने दूल्हा और दूल्हन के बाले में जाना लेकिन हम दूसरे आगमन में दूल्हा और दूल्हन के बाले में चलिए पढ़ते हैं मतीब 22 उसका एक से दो पढ़ते हैं इस पर इशु फिर उनसे दिश्टांतों में कहने लगा स्वर्का राजा उस राजा के समान है जिसने अपने पुत्र का विवा किया तो मत्ये 22 उसके एक सी दो में आप देख सकते हैं कि स्वर्का राजा एक विवा भोज के तरह बताया गया और ये कहा गया कि ये दिश्टांत है तो इन संदर्ब वाकियों में आप खुछ सोचो कि ये जो राजा है कौन है जो विवा भोज तयार करता है और ये पुत्र कौन है जिसका विवा हो रहा है आप देख सकते हैं कि राजा परमेशर है और पुत्र जिसका विवा होता है ये ईशू मसी है क्योंकि ईशू मसी का विवा होता है तो ईशू मसी दूसरे आगमन पर एक दुल्हा की तरह आते हैं ना कि दुल्हन की तरह तो ईशू जो वापस आ रहे हैं आत्मा में वे दूला हैं तो ईशू चलिए जब दूसरे आगमन पर आते हैं तो कैसे आते हैं उसकी बारे में प्रकाशित वाके में देखते हैं जो कि दूसरे आगमन की बारे में उस तक है आप प्रकाशित वाक्य दो और तीन में देख सकते हैं कि ईशुमसी वापस आते हैं और उन साथ कलिस्याओं को पत्र भेजते हैं तो ये जो पत्र भीजता है आप देख सकते हैं प्रकाशे द्वाके 2 के 18 में लिखा है कि वो परमेशा का पुत्र है जो ये पत्र भीजता है और प्रकाशे द्वाके 2 के 39 में आप देखो तो ये कहा गया है कि जिसे कान हो वह सुनले की आत्मा कलीस्याओं से क्या कहता है यानि में दुल्हा बन कर आते हैं और इशू इस दुनिया में एक पाद्री को चुनते हैं और इसके माध्यम से कारे करते हैं तो ये जो चुना गया पाद्री है ये जो चुना गया व्यक्ति है ये इशू मुस्री का दुल्हन बनता है तो ये कौन होगा आप प्रकाशित दाक्यतीन के बारा में देखो तो लिखा है कि जो जैप आए जो निकोलियों से लड़कर जैप आएगा और जो व्यक्ति उन साथ दूतों के मंदिर में प्रकाशे दो उतिन में साथ दूतों के मंदिर में प्रकट होगा उस के साथ उस जैप आने वाले के साथ ये कहा गया कि परमेशर के मंदिर का वोई खंबा बनेगा और परमेशर का नाम परमेशर के नगर अर्था यरुशनिम का नाम और परमेशर के पास इस्वरक पर से उतरने वाला और अपना नया नाम में उस पर लिखूंगा ऐसा लिखा तो यानि क आप प्रकाशी दख्या 10 में देख सकते हैं कि एक खुली पुस्तक है जो इशु मसी अपने स्वग्दूत को देकर उस युहना को देते हैं आप देख सकते हैं कि यह पुस्तक क्या है जो इशु मसी ने युहना तक महुचाए यह प्रकाशी दख्या की पुस्तक है जो किस की प्रकाशित वाक्य है यह इशुमसी का प्रकाशित वाक्य है तो यहां इशुमसी एक दुल्हा की अवस्था में है वे अपने वचन जो है जो प्रकाशित वाकी की गवाही का वचन है वे अपने दास यूना तक पहुँचाते हैं तो इस समय इशुमसी यह जो वचन है यह यहना को क्यों पहुँचा रहे हैं ताकि यहना भी इस बीच को अपना कर क्या है बच्चे जन सके संतान जन सके आप देख सकते हैं प्रकाशित वाक्या 22 के 16 में ईश्यू मसली ने अपने दूद को उन कलिस्याओं के लिए भी जा ताकि गवाही दी जाए जो भी उसने सुना है देखा है उसकी वो गवाही दे और आप प्रकाशित वाक्या 22 के 17 में देखो लिखा है कि आत्मा और आत्मा और दुलहन दोनों कहती है आ तो प्रकाशित वाक्या 22 के 17 में आत्मा और दुलहन दोनों कहती है और जो भी सुनने वाला है और जो प्यासा है वो जीवन का जल सेंट में इतले ऐसा कहा गया तो हम देख सकते हैं कि यह जो यहुना है जो ईशु मसी का जो दूथ है यह वो दुल्धन है जो ईशु मसी के बीच के माध्यम से क्या है लोगों को यह गवाही का वचन पहुचा सकता है और इसके माध्यम से लोग ईशु मसी के वचन को अपना सकते हैं तो दूसरे आगमनबर ईशो मसी का जो हम इंतजार करते हैं ईशो मसी आत्मा में आते हैं इसलिए हम आत्मा को नहीं देख सकते हैं तो अगर हम ईशो मसी को देख ही नहीं पाएंगे तो हम कैसे उसे पा सकते हैं उसे कैसे मिले हम तो आज हमें इस धर्ती पर उस दुल्हन से मिलने की जरत है जिसके साथ ईशुमसी एक होते हैं ताकि हम ईशुमसी को ग्रहन कर सके तो इस दुल्हन को हमें जांशनी की जुरत है क्या ये व्यक्ति सच में ईशुमसी का दुल्हन है या फिर अपने खुद के सोच से कुछ भी बनाकर ये बोल रहा है हमें ये जांशनी की जुरत है अगर ये व्यक्ति ईशुमसी का दुल्हन है तो ये बाइबल की भविश्यवानियों के हिसाब से प्रकट होना चाहिए जो कि प्रकाशित दाकी के भविश्यवानियों की पुस्तक है उसकी हिसाब से आने चाहिए ये जो दुलहन है ये अपने आप व्याख्या नहीं बनाता लेकिन उस पुस्तक के माध्यम से जो प्रकड वचन है, जो उसी दिया जाता है, उसकी वो सारी चीज़े देखते हैं, सुनते हैं और उसकी गवाही वो देते हैं तो आज हमें भी जाँचनी की जुरत है कि क्या वो गवाही के वचन जो उस दुलहन के उस पादरी के माधम से आते हैं क्या वो सारी चीज़ें हुई हैं की नहीं तो उस पादरी के गवाही को सुन कर हम जान सकते हैं कि इश्यू का ये प्रकड वचन आज हम तक कैसे पहुँचने पाता है और उस प्रकड वचन से हमारी अगवाई होती है ताकि हम सब स्वर के राजे में जा सके तो इसलिए आज हमें इस ने नियम के वचन को प्रकाशित वचन को जाननी की ज़रत है और अपने दिलों में मुहरित करनी की ज़रत है अब तक हमने दुल्हा और दुल्हन के बारे में जाना पहले आगमन और दूसरे आगमन में दुल्हा और दुल्हन के बारे में जाना लेकिन इन दुल्हा और दुल्हन से मिलने के लिए हमें विवा भोज में जाने की ज़रत हैं आप दुल्हा और दुल्हन से कहा मिलोगे विवा भोच में तो उस विवा भोच के बारे में चले पढ़ते हैं अगर विवा भोच में विवा 12 बजे हो रहा है और अगर आप 5 बजे पहुँचे तो क्या आप उस विवा में भाग लेने पाएंगे नहीं है ना और आप बहुत जो अच्छे भोजन है ना स्वादिष्ट भोजन को भी आप क्या है उससे हाध्धो बैठेंगे तो चलिए इस विवा भोज के बारे में और उस भोजन के बारे में जो उस विवा भोज में मिलता है चलिए आज पढ़ते हैं चलिए संदर्ब में प्रकाशित अच्छार महीन मलमल पहनने को दिया गया क्योंकि उस महीन मलमल का अर्थ पवित्र लोगों के धार्मिक कारे हैं तब स्वर्दूत ने मुझसे कहा ये लिख की धन्यवे हैं जो मेमने के विवा के भोज में बुलाए गए हैं फिर उसने मुझसे कहा ये वचन परमेश्र के स ये किसी भी समय नहीं खुलता आप प्रकाशित वाक्या 19 का एक देखो उसमें क्या लिखा है उसमें लिखा है कि इसके बाद इसके बाद यानि कि वो प्रकाशित वाक्या 18 के बाद होता है प्रकाशित वाक्या में जब ये साथ दूत है जिनको ईशु मसीन चुना वे विश दूतों को पकड़ लेते हैं और अब क्या है उन विश्वासघातियों और उन विनाशकों का न्याय होता है और इसलिए प्रकाशेद्वा के 18 में उनके न्याय के बाद प्रकाशित वाक्या 19 में ये विवाभोच खुलने पाता है जो कि उद्धार का कार्य है ये उन विश्वाजगात और विनाश के कार्यों के बाद होता है तो उस प्रकाशिदा के 19 के विवाभोज में इस विशासगात और विनाश के गवाही के बारे में बतलाया जा सकता है इसलिए मती 22 की चार में आप जाओ उस विवाभोज में हम उस बैल और मोटे पशु के बारे में जान सकते हैं बैल और मोटे पशु को खा सकते हैं बैल क्या है? बैल एक परमेशर का पादरी होता है लेकिन क्योंकि वो बैल वो परमेशर का पादरी उस वाचा को तूर दिता है इसलिए उसे क्या है? उसे मार दिया जाता है अब ये मोटा पशु क्या है? ये मोटा पशु क्या उसने बहुत खाना खाया इसलिए वो मोटा हो गया नहीं ये मोटे पशु ऐसे लोग है जिन्होंने पर्मेशर के जो संथ है उनको वो खा गये उनको उन्होंने निगल लिया लेकिन आप देख सकते हैं कि विवा भोज में उनको भी पकड़ लिया जाता है इसलिए आज हम देख सकते हैं कि विवा भोज में हम उन विश्वास घातियों और उन विनाश्य को दोनों तरह के लोगों को पैचान सकते हैं और जान सकते हैं और विनाशकों के बारे में सच्ची गवाही जानने पाएंगे देने पाएंगे और ये जो मेमने का विवाभोज है ये कहा है आप देख सकते हैं कि प्रकाशित वाक्या 13 में जो विश्वास घाती हैं और विनाशक हैं उनके बारे में जानने के बाद ये जो लोग हैं जो उन विशासगातियों और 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 विशास परवत है अगर दुल्हा इस विवा भोज में है तो इशू की जो दुल्हन है वो भी तो यहां होगी है न और इसके अलावा जो एक लाग चवालेज़ार जन है जो उस युहनना से वचन को सुनते हैं जिनकी कटाए होती है जिनको मुहर किया जाता है वे भी इस थान पर प्रकाशित वाके साथ में आप देख सकते हैं कि जो एक लाग चवालेज़ार हैं वे बारगोत्रों से बने हुए हैं और इन बारगोत्रों पर परमेशर और इशू आने पाते हैं और एक होने पाते हैं और सदा के लिए रहने पाते हैं इसलिए ये स्थान जो है ये स्वर क कि राज्य का विवाभोज नहीं बन सकता जो सच्चा विवाभोज है वहां दुल्हा इश्यू को होने की जुरत है और दुल्हन उस जैप जो जैप आता है उसको होने की जुरत है और जहां बारों गोत्रों को होने की जुरत है तो आज इस विवाभोज की वास्विकता अगर हम ऐसे जगह जाकर इंतिजार करें जो विवा भोच नहीं है, तो क्या हम उस दुल्ह और दुल्हन से मिलने पाएंगे? जी नहीं, हम वहां पे उस दुल्हा से या दुल्हन से या परमेशर से नहीं मिलने पाएंगे. इसलिए हम अगर अपने प्रियर दुल्हे का इश्यो मस्तिक अगिजार करते हैं तो हमें उस वादा किये गए स्थान पर विवाभोच में जाने के ज़रत है लेकिन आप अगर विवाभोच में जाना भी चाहो तो हर कोई क्या है अपने मर्जी से नहीं जा सकता है वहाँ जाने की योग्यताएं होनी जरूरी है आप मती 22 उसके 11 के 13 में देखो चाहे कई लोग उस विवाभोच में आते हैं लेकिन लोग अगर विवावस्त्र नहीं पेंते हैं तो उन्हें बाहर फैक दिया जाते हैं आप देख सकते हैं कि विवावस्त्र धार्मिक लोगों की कार्य है इसलिए हम में धार्मिक कार्य होने चाहिए और मती 25 में भी आप देख सकते हैं कि ऐसे लोग हैं जो ईशू मसी का इंतिजार करते हैं जो 10 कुवारिया है लेकिन उन्दस स्कुआरियों में से 5 क्या है लापरवा है उनके पास मशाली तो थी लेकिन तेल नहीं था और वे ईशू का सौगत नहीं कर सकते हैं तो ईशू का इन्तिजार करने के लिए उन्हें मशाल और तेल की जुरत है मशाल क्या है भविश्वाने का वचन और तेल क्या है गवाही का वचन उन गवाह के माध्यम से जो इन भविश्वाने के पूर्ती का वचन देते हैं बविश्वानियों के पूर्ती के गवाही देते हैं तो इस गवाही के माधियम से ही हम इस तेल के माधियम से ही हम उन मशालों को जला सकते हैं और ईशुमसी का इंतजार कर सकते हैं उनका स्वागत कर सकते हैं तो आज हम इन सभी चीजों को जानकर उस विवा की मेमने भोज में भाग लेने पाएं और ईशु मसी का स्वागत करने पाएं लेकिन मेमने की विवा भोज के अलावा एक और स्थान है जहां हमें कभी भी नहीं जाना चाहिए वो है शैतान का विवा भोज तो शैतान की विवा भोज के बारे में चलिए प्रकाशित वक्या 18 में पढ़ते हैं तो प्रकाशित वक्या 18 तेईस पढ़ते हैं और दिया का उजाला फिर कभी तुझ में ना चमकेगा और दुल्हन और दुल्हे का शब्द फिर कभी तुझ में सुनाई ना देगा क्योंकि तेरे व्यापारी प्रिथ्वी के प्रधान थे और तेरे तोने से सब जातिया भर्माई गए थी और बविज़े दिखताओं और पवित्र लोगों और प्रिथ्वी पर सब मरे हुऊं का लहू उसी में पाया गया जी हाँ हम देख सकते हैं कि प्रकाशित वाक्य में ऐसे विवाभोज है जो मेमने के हैं परमेश्र के हैं लेकिन ऐसे विवाभोज भी है जो शैतान के हैं तो ऐसे दूले और दूलन भी हैं जो शैतान से संबंदित है तो ये जगा जहां दूला शैतान का दूला और दूलन है ये शैतान का विवा भोज होगा तो चलिए, पहले आगमन से हम देखते हैं कि शैतान का विवा भोष क्या होता है पहले आगमन के समय ईश्यों मसीने उन फरीशी सद्रियों को शैतान का, जो है, शैतान के संतान कहा शैतान, साप कहा और आप प्रकासित लग करें बीस के दो में देखो तो ये स्थाब क्या है वो शैतान है अजगर ये शैतान जो है पहले आगमन में उन फरीसी उन शास्त्रियों के साथ था तो हम देख सकते हैं कि वे शैतान जो है जो आत्मा है जो दुला है वो उन शरीर यानि की फरीसी शास्त्रियों के साथ था जो की दुल्हन थे तो वे लोग एक हो गए और वे लोग शैतान के संतान को उन्होंने जन्मा आप यह ना 8 के 44 में देखो तो फरिसी शास्त्रियों को क्या कहा गया उनको कहा गया कि तुम्हारा पिता शैतान है और तुम अपने पिता की नई जूट बोलते हो तो जूट क्या है? जूटा वचन है ना? जूटी गवाही तो उस समय पर जो फरिसी शास्त्री थे वे क्या करते थे? वे जूट बोलते थे तो आज हम जानते हैं कि जो फरिसी शास्त्री थे उन्होंने शैतान से बीच पाया और उन्होंने पूरे इसराइली जितने भी यहूदी थे उनको जूटा वचन सिखाया और वे सब शैतान के संतान हो गए तो उस समय पर वो शैतान का विवा भोज था तो ऐसे समय पर जब पूरी दुनिया जो है उस शैतान की विवा भोज में भाग लेती है तो एक सचे वचन को कैसे जाना चा सकता था हमें ऐसे व्यक्ति को ढूनने के ज़रत थी जिसके पास ये परमेशर का सच्चा वचन था परमेशर का सच्चा बीश था लोग उस परमेशर के है ना उस परमेशर के उस विवा भोच में भाग दी सकते थे परमेशर के पास जा सकते थे लेकिन अगर कोई शैतान के वचन को अपनाता है शैतान के वचन को गरहन करता है तो वो शैतान के साथ एक हो जाता है तो आज अगर हम दूसरे आगवन के बारे में सोचें तो प्रकाशेता के अठारा में शैतान का दूल्हा और दूल्हन है और उस जगह क्या है उस जगह सारे दूश्ट आत्माए सारे वो बुरी आत्माए वहाँ एकतित होती है आप देख सकते हैं कि प्रकाशेता के अठारा के दूसरे तीन में भी हमने देखा कि बाबुल एक ऐसे जगह है जहां सारी जातियां जो है व्यविचार की मद्रा को पीकर मतवाली हो गई है तो ये बाबुल वो जगह है जहां शैतान और उसके सभी दुष्टा आत्माएं है और ऐसे लोग जो उन शैतान के आत्माओं के साथ एक होते हैं वहां उनका विवा होता है तो ये जो व्यविचार की मद्रा है जिसके माद्राइं से सभी जातियां गिर गई ये क्या है ये शैतान का वचन है शैतान का बीच है एक वैश्या क्या है वैश्या आप देख सकते हैं कि बाइबल में एक पास्टर को एक पादरी को स्तरी कहा जाता है लेकिन ये जो वैश्या है ये अपने उस पती परमेशर से नहीं शैतान से बीच अपनाता है शैतान से बी कही जाती है और वो उस बीश के मादियम से शैतान के संतान को जनती है और हम देख सकते हैं प्रकाशित वाक्य में सभी जातिया जो है इस विविचार की मदिरा से मतवाली हो गई हैं तो क्योंकि हम भी सभी जाती में आते हैं तो हमें भी सोचने के ज़रत है कि यह जो पर्मेशर के जो बीज है जो कि उस दुल्हन को दिया जाता है उसको हम जांचने के बाद हम पता लगा सकते हैं क्या मैं शैतान के विवाभोज में हूँ या फिर मैं पर्मेशर के विवाभोज में हूँ तो इस समय हमें पर्मेशर के उस सच्चे वचन को जानने के लिए ईशु मसी के उस दुल्हन को खोशने के जुरत है उसी जांचने के जुरत है जिसके माद्यम से हमें प्रकडवचन मिलने पाता है अगला हम विद्वा और अनात के बारे में पढ़ते हैं तो चलिए अनात और विद्वा के बारे में उसका सही अर्थ जानते हैं विधवा एक ऐसी ऐसा पासर है जो परमेशर से दूर हो गया है और अनाथ ऐसे लोग है जो उस पादरी के अंदर है जिसने परमेशर को त्याग दिया तो चलिए विलाबगीत पांच उसका तीन पढ़ते हैं हम अनाथ और पिताहिन हो गए हमारी माताएं विधवासी हो गई हैं तो विलाबगीत पांच के तीन में हमने देखा कि ऐसा लिखा है कि हम अनाथ और पिताहिन हो गए हैं और हमारी माता ही विधवा सी हो गई हैं तो हम देख सकते हैं कि वे ऐसे स्थिती पर हैं ऐसे दुल्हें ने जिनके दुल्हें ने उनको छोड़ दिया हम देख सकते हैं कि बाइबल में भौतिक विधवा और अनाथ है लेकिन बाइबल में आध्यात्मिक विधवा भी अनाथ ह विशेश्ताओं की उपमा है तो चलिए बहुत एक विशेश्ताओं को देखते हैं एक विधवा एक ऐसी आउरत है जिसे जिसका पत्ती जो है चला जाता है जिसका पत्ती उसे दूर हो जाता है और एक अनात एक ऐसा व्यक्ति होता है कोई होता है जिसका पिता उसे छोड़ देता है उसी प्रकार आप यर्मिया 31 उसके 32 में देखो तो ये लिखा है कि पिता जो था पिता वो एक उनके पती के समान था जो परमेशर थे वो उनके पती के समान थे लेकिन क्योंकि परमेशर ने छोड़ दिया इसलिए वे क्या है व वादा को वाचा को तोड़ दिया और यर्मयातीन के एक में लिखा है कि वे जो भटकने वाले बच्चे हैं वे किसी दूसरे पूरिश की हो जाते हैं और परमेशों से दूर होकर वे किस से विवा करते हैं वे किसी और से विवा करते हैं तो ये क्या है ये एक व्यभिचार है आप इर्म्यातीन की आर्ट में देखो, उन्हें क्या कहा गया? उन्हें व्यविचारिनी कहा गया. तो ऐसे पादरी जो परमेश्र के वचन को छोड़ कर, शैतान की आत्मायों शैतान के वचन से एक होते हैं, वे लोग क्या हैं? वे लोग वे विद्वा बन जाते हैं, अनाद बन जाते हैं, परमेशर से दूर हो जाते हैं, वे भीचारिन बन जाते हैं, तो उस समय पर जो इसराइल के घराने थे, इसराइल के लोग थे, वे लोग उस समय पर विश्वासगात करते हैं, परमेशर से दूर हो जाते हैं, हम द तो ऐसे लोग जो परमेशों से दूर हो जाते हैं वे विद्वा और अनात हैं। हम ये जानने पाए कि परमेशर ने क्या है परमेशर ने मनुश्य की रशना की ताकि परमेशर लोगों के साथ एक होकर रह सके लेकिन मनुश्य ने पाप किया और वो शैतान के साथ एक हो गया लेकिन परमेशर इस पाप का समाधान करना चाहते हैं ताकि परमेशर वापस आकर अपनी लोगों के साथ रह सके और परमेशन ने वो पूरा करने के लिए इसराइलियों के साथ वादा किया लेकिन उन इसराइलियों ने क्या किया आदम की नए वाचा तोड़ दी और इसराइल जो है वो विद्वा होगी अनाथ हो गया इसलिए परमेशर ने यर्मिया 31 में एक नए कारे करने का वादा किया एक नई वाचा करने का वादा किया तो वो नई वाचा दूसरे आगमन में एक विवाभोज के बारे में था और वो विवाभोज परमेशर अपने पुत्र इशू के लिए खोलेंगे तो परमेश्र कराज्य उस विवा भोज में मेमने की विवा भोज में पूरा होता है तो प्रकाशित बाके 19 में जो मेमने का विवा भोज है उसमें दुल्हा जो है वो एशू है और दुल्हन एक वादा किया गया पादरी है जो सभी कलिस्याओं के लिए आज गवाही देने के लिए भीजा गया तो ये जो पादरी है ये उस आत्मा के साथ एक होकर जो भी प्यासा है उसे जीवन कजल सेट में देता है तो आज बाइबल के नए नियम के भविशिवानियों के हिसाब से इस दुल्हन को हम ढूणने पाएं इस गवाही को सुनने पाएं उसका अध्यान का जाच कर हम इस सभी लोग इस मेमने के विवाब भोज में सुर के राजमें भाग लेने पाएं तो अगला पार्ट 20 होगा जो की यरुशलम और बाबुल के बीच में युद के बारे में होगा दिश्टांद रुपी यरुशलम और बाबुल के बीच में युद और एक बहुत ही अच्छे इंस्ट्रक्टर आपको पढ़ाने आएंगे तो हम आज सब परमेशर और वचन में एक हैं तो चलिए हम नारा लगा कर खतम करते हैं परमेशर और इश्ट्रक्टर आपको परमेशर पिता जो प्रेम से और अनुगरा से भरपूर है तेरे अनुगरा के माध्यम से हम आज ये वचन जानने पाएं हैं तो हम तेरे धन्यवाद करते हैं है परमेशर पिता तुने इस पृत्वी की रिशना की लेकिन आदम के पाप ये वज़े से तुझे यहां से जाना पड़ा लेकिन हम इस समय चाहते हैं कि लेकिन परमेशर तू हम से मिलने के लिए अपने पूत्र ऐशों को भीजता है औ और इशू धरती पर आकर अपने पलिदान से एक नई वाचा बनाते हैं और इशू इस समय पर दूसरे आगमन पर वापस आते हैं और इस विवाभोज को खोलते हैं स्टुडेंसे और मनली किस्दसे हैं जो इस वचन को सुनते हैं उन्हें तू अनुग्र दे उन्हें तू समझ दे ताकि हम सब इस वचन में एक हो सकें जैसे कि तेरी इच्छा है कि हम सब एक हो तो इस वचन के मात्म से हम स्वर के राज्य के हिस्सा बने तेरे साथ एक होने प परमेशों पिता ये कोरोना महामारी भी जल से जल खतम हो जाए ताकि तेरे साथ हम इस दुन्या में रह सकें ये सारे विंति हम इशुमसी के नाम से मांगते हैं जो हमारी जीवन है आमिन तो क्या युद्ध सिर्फ दूसरे आगमन के समय होगा तो क्या ये सामकरी सिर्फ यरुशलिम के लोगों पर लागू होगा तो हम देख सकते हैं कि उस वैश्या के माधे पर बाबूल का नाम लिखा है जो कि एक रहस्य है तो इस युद्ध के बारे में हम जो दूसरे आगमन पर होगा उसके बारे में हम वास्तृता जानेंगे आज के सेशन से क्या आपको बहुत अनुगरा मिला अगली बार हम पार्ट बीज पढ़ेंगे जो की यरिश्लिम और बावुल के बीच युद्ध के बारे में हैं तो अगली बार भी हम जुड़ें और स्वर के राज्य के वो परिवार बनने पाएं जो स्वर के राज्य में प्रवेश कर सकें अगर आज के विशे से लेकर आपको कुछ भी पूछना है या फिर आप शिंचन जी के बारे में और जाना चाते हैं तो इन देगे नंबर्स पर आप हमसे कभी भी संपर कर सकते हैं हम आप से बात करकर हमें अच्छा लगेगा तो अब हम सभी धन्यवाद और सामर्थ या परमेश्य को सौपते हैं और हम प्रभू प्रात्ना से आज का जो सेमिनार है उसका अंकरते हैं चले प्रभू प्रात्ना करें यह हमारे पिता तु जो स्वर्ग में हैं तेरे नाम पवित्र माना जाए तेरा राज्य आए तेरे इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे प्रद्री पर भी हो हमारे दिन भर की रोटी आज हमें दे और जिस प्रकार हमने अपने अप्राध्यों को शमा किया है वैसे ही हमारे अप्राध्यों को शमा कर और हमें प्रिक्षा में नला परंतु बुराई से बच्चा क्योंकि राज्य और सामर्थ्य और महिमा सदा ते रही है आमेन तो इसकी साथ आज हम इस सेमिनार को जो स्वर के राज़े के भीदों के दिश्टानतों के सही अर्थों पर गवाही है शिंचनची ओनलाइन सेमिनार इसका आंग करते हैं आंग तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धहने बाद